नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Poojagharsansar में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं और आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगी जिन महिलाओं को बहुत ज़्यादा परेशानी आती है, शर्म आती है एक चीज़ को लेकर, एक सवाल जो हमेशा मन में होता है और इसकी ट्रीटमेंट आप किसी से भी नहीं करवा पाती हैं और ना ही मेडिसिन ले पाती हैं और इस कारण से कई बार प्रेगनेंसी भी कंसीव नहीं होती है। जो आपका वजाइना होता है ये मुख्य द्वार होता है आपको कंसीव कराने का। कई सारी महिलाओं में परिस्थितिवश वजाइना का शेप चेंज हो जाता है, कई बार ये डिलीवरी के बाद होता है, कई बार प्रेगनेंसी कंसीव करने के पहले भी हो सकता है। वजाइना में ढीलापन कई बार ये भी देखा गया है कि जो स्पर्म्स होते हैं वो अंदर ठहर नहीं पाते हैं, जल्दी से बाहर निकल जाते हैं या फिर ऐसी महिलाओं को कांटेक्ट में रहने में भी अच्छा नहीं लगता है, जो कि अगेन आपकी इनफर्टिलिटी की तरफ इशारा करता है। अगर ऐसी किसी भी परेशानी से आप ग्रसित हैं, आपकी जो योनि है उसका शेप ही सही से नहीं है, वजाइना जो है वो आपका सही तरीके से मेंटेन नहीं है, तो ये बहुत सारी चीज़ों में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा आगे जाके गर्भधारण करने में भी। और अगर आपको प्रेगनेंसी अभी तुरंत डिलीवरी हुई है, प्रेग्नेंट थी आप, तो आपका वजाइना भी लूज हो जाता है। तो सभी महिलाओं के लिए वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। इस वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें फ्रेंड्स। I really hope आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगी और ये नॉलेज आई थिंक इससे पहले आपने गेन भी नहीं की होगी। तो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, जो भी पहली बार चैनल को देख रहे हैं वो जरूर चैनल को Subscribe कर ले, बेल आइकन ऑन कर ले, ताकि आपको ऐसे ही मोर लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन प्रतिदिन मिलते रहें। आइए फ्रेंड्स आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स जैसा कि इस पिक में आप देख सकते हैं, यदि आपके वजाइना का जो इंटरनल पार्ट होता है, यहाँ पे यहाँ पे जो शेप होता है वो कई सारी महिलाओं को वेरिएट करता है, अलग-अलग होता है। कई बार क्या होता है, जिन महिलाओं की एज बढ़ती जाती है उनका भी वजाइना का शेप अलग-अलग तरीके से चेंज होता जाता है। अगर आपके वजाइना में ढीलापन आ गया है, अगर ये ठीक तरीके से शेप में नहीं है, तो इसे पर्टिकुलर किस तरीके से शेप में लाना है, इस पे मैं आज आपको कम्प्लीटली जानकारी देने वाली हूँ। वजाइना एक ऐसा पार्ट होता है महिला के शरीर का जहाँ पे बिना सोचे समझे आप किसी भी चीज़ को अप्लाई नहीं कर सकती हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है और इस सेंसिटिव एरिया में अगर आप कुछ भी अपने मन से अप्लाई करती हैं तो फिर ये बहुत ज़्यादा गंभीर रूप ले सकता है आगे जाके। कई सारे आपको फंगल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकते हैं। हो सकता है कि आपको गर्भधारण ही ना हो, क्योंकि यहाँ पे ईस्ट इन्फेक्शन भी हो जाता है। कई सारी चीज़ें आपके वजाइना में होती हैं जिसकी वजह से आप इनफर्टिलिटी के पेशेंट हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाली हूँ कि आपको किस क्रीम को पर्टिकुलर इस पार्ट पे इस्तेमाल करना है, इस्तेमाल कैसे करना है और इसमें आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी और बहुत ही जल्दी आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। आपका वजाइना फिर से शेप में हो, आ जाएगा और आप बहुत जल्दी कंसीव भी कर पाएंगी।
और आपको इंटरकोर्स करते समय भी बहुत ज़्यादा अच्छा महसूस होगा। तो आइए पहले देखते हैं ये वीडियो।
सो फ्रेंड्स, योनि में ढीलापन होने का कई सारे रीज़न हो सकता है, लेकिन यहाँ पे मैं कुछ पॉइंट्स आपको बताती हूँ। जैसे कि कभी अगर आपकी वजाइनल एरिया में चोट लगा हो या फिर जिन महिलाओं की नॉर्मल डिलीवरी होती है उनकी आफ्टर डिलीवरी वजाइना का लूज होना एक आम बात है। साथ ही साथ कुछ महिलाओं के ये भी कमेंट आते हैं कि आफ्टर मैरिज यानी शादी के पहले उनके साथ ऐसा नहीं था, लेकिन शादी के बाद ऐसा फील हो रहा है कि उनका वजाइनल एरिया जो है थोड़ा लूज हो गया है। अब ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि ऐसे कपल्स अपने मैरिज लाइफ का बिल्कुल आनंद नहीं ले पाते हैं और ऐसे कंडीशन में भी गर्भधारण के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं, क्योंकि जब आप कोशिश करते हैं उस समय बहुत सारी प्रेशराइज माइंड में प्रेशर चलता रहता है, जिसकी वजह से आपका हार्मोन्स रिलीज नहीं होता और कई बार कंसीव नहीं हो पाता। तो फ्रेंड्स, कहने के लिए बहुत छोटी सी बात है, लेकिन अगर आप डीपली सोचेंगे तो हेल्थ के अकॉर्डिंग ये बहुत छोटी बात नहीं होती है। इस पे महिलाओं को विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। अगर आपका लूज वजाइना है और इसे आपको टाइट करना है घरेलू उपाय से, तो देखिए फ्रेंड्स, आपको इस्तेमाल करना होगा एलम। एलम यानी फिटकरी बहुत ही आसानी से मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। फ्रेंड्स, इसके कई सारे बेनिफिट होते हैं। एलम में पानी को शुद्ध करने की एक अलग ही क्षमता होती है और साथ ही साथ जो महिलाओं का पेल्विक मसल्स होता है ये इसे भी बहुत अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर देता है और इसमें कसाव लाता है। इसके लिए आपको क्या करना है फ्रेंड्स कि आपको करीब दो ग्राम फिटकरी एक मग पानी में घोल लेना है और इस पानी से आपको दिन में तीन बार अपने वजाइनल एरिया को धोना है। आप जैसे जैसे ये करना स्टार्ट करेंगी, आप देखेंगी वीक बाय वीक आपका वजाइनल एरिया जो है वो टाइट होने लगा है। साथ ही साथ आपको कुछ एक्सरसाइजेस भी करना होगा, जिसमें कीगल एक्सरसाइज और स्क्वाट्स एक्सरसाइज काफ़ी ज़्यादा मेन होते हैं। बेसिकली मैं आपको बता दूं कि जो पेल्विक एरिया के मसल्स के एक्सरसाइज होते हैं, जिससे आपके लोअर एब्डोमिनल पे हल्का प्रेशर बने, ऐसी एक्सरसाइजेस करने से आपकी मांसपेशियां जो होती हैं गर्भाशय की, वो उसमें कसाव आता है और बहुत ही जल्दी क्या होता है, आपका लूज वजाइना जो है इससे आपको निजात मिल जाती है और ये वापस से पहले के शेप में आने लगता है। तो ये जो होम रेमेडी है बहुत कारगर है, आप ज़रूर इसे इस्तेमाल करिएगा। कब तक कर सकते हैं तो फ्रेंड, जब आप पीरियड में होते हैं तब इस विकल्प को नहीं चुनना है। पीरियड के दौरान आपको इन एक्सरसाइजेस को या फिर ये फिटकरी वाले पानी को यूज़ नहीं करना है। जब आपका पीरियड अच्छे से समाप्त हो जाएगा उसके बाद आपको इसको यूज़ करना है। आप महीने में दस दिन इसको यूज़ करिए, आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा और साथ ही साथ आपको एक अलग ही फील आएगा, जो अनुभव आप मुझे शेयर करके ज़रूर बताएं। तो I really hope जो आपके बहुत सारे डाउट थे और बहुत दिनों से इस टॉपिक की रिक्वेस्ट आ रही थी वो मैंने आपको ईजीएस्ट वे में बताई है। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूले गाइस।
आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत नॉलेजेबल लगी होगी, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बहुत सारी महिलाएं जो इस परेशानी से ग्रसित हैं और बहुत बार शेयर नहीं कर पाती हैं उनको भी ये हेल्पफुल जानकारी मिल जाए। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें फ्रेंड्स, और चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर ऑन कर दें। हम फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी एक नई टॉपिक के साथ। अगर आपकी कोई टॉपिक है तो मुझे ज़रूर सजेस्ट करिएगा जिस पे पर्टिकुलर मैं आपको जानकारी इकट्ठी करके दूंगी। और फ्रेंड्स, अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी डाउट है तो आप क्वेरी कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में बिल्कुल भी फ्रिक्वेंटली। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में जल्दी एक नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, नमस्कार।